हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ApeX Exam में। और आज हम पढ़ेंगे class 10 physics का चैप्टर नंबर 1, यानी कि जो आपकी बुक का जो चैप्टर होगा वो होगा अध्याय नंबर 9, ठीक है। और आप सभी का स्वागत भी है हमारे यूट्यूब चैनल में और इस नए सत्र में भी स्वागत है, क्योंकि अब आप कक्षा 9 पास कर चुके हैं और अब आप आ चुके हैं कक्षा 10 में, ठीक है। और नए जोश और जुनून के साथ पढ़ेंगे हम कक्षा 10 की फिजिक्स, यानी कि प्राकृतिक घटनाएं, जिसका चैप्टर नंबर 9। और अगर आपके पास पुरानी NCERT है उसमें होगा शायद चैप्टर नंबर 10, ठीक है। हम ये शुरू करते हैं। देखिए, आज हम पढ़ेंगे प्रकाश यानी कि लाइट। तो लाइट होती क्या है? सबसे पहले प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है जिसकी सहायता से हम संसार को देख पाते हैं, जिसकी सहायता से हम संसार को देख पाते हैं। देखिए, ऊर्जा आप लोगों ने मतलब पढ़ी होगी। ऊर्जा का मतलब क्या होता है? ऊर्जा उस चीज़ को कहते हैं जिससे हम कोई कार्य करते हैं, यानी कि उससे किसी के द्वारा कार्य किया जाता है। तो जैसे प्रकाश ऊर्जा जो है एक प्रकार की ऊर्जा है। क्यों? क्योंकि हम उससे दूसरी वस्तुओं को चीज़ यानी चीज़ों को देखने में सहायता करती है, ठीक है। आगे चलते हैं। प्रकाश का वेग निर्वात में तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड या 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब प्रकाश का वेग याद रखेंगे, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। क्या होता है? तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड, ठीक है। प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय विकिरण है, ये भी याद रखना है आपके लिए। प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय विकिरण है। चलिए बात करते हैं विकिरण की। ऊर्जा का तरंग या कण के रूप में संचार या उत्सर्जन होना है, जहां माध्यम निर्वात या कोई भी द्रव माध्यम है। यानी कि ये तीनों अवस्थाओं यानी कि माध्यमों जैसे प्रकाश, विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, ये तीन कौन-कौन से हैं? यानी कि विकिरण जो है वो प्रकाश हो सकता है, विद्युत क्षेत्र हो सकता है और चुंबकीय क्षेत्र हो सकता है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए, हमारे जीवन में घटित होने वाली प्रकाश की कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, जैसे प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का विवर्तन और प्रकाश का व्यतिकरण। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे, तब तक बात करते हैं आगे। देखें, जो वस्तुएं हम देखते हैं प्रकाश के स्रोत या परावर्तन के आधार पर दो प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की। अब वो कौन-कौन सी होती हैं? नंबर 1 पर आती हैं नंबर एक पर आती हैं प्रदीप्त वस्तुएं, यानी कि वे वस्तुएं जो स्वतः प्रकाश, यहाँ प्रकार नहीं होगा, प्रकाश उत्पन्न करती हैं। उदाहरण जैसे सूर्य, सूर्य के पास स्वयं का प्रकाश होता है, बल्ब आदि, ये सब कैसी हैं, यानी कि प्रदीप्त वस्तुएं, जो वस्तुएं स्वयं का प्रकाश उत्पन्न करती हैं कैसी कहलाती हैं, प्रदीप्त वस्तुएं कहलाती हैं। ठीक है, आगे बात करेंगे अदीप्त या अप्रदीप्त वस्तुएं, वे वस्तुएं जो स्वतः प्रकाश उत्पन्न नहीं करती हैं लेकिन प्रदीप्त वस्तुओं के प्रकाश से दिखाई देती हैं, यानी कि जब उन पर किसी वस्तु की लाइट पड़ती है तब वो वस्तुएं हमें दिखाई देती हैं। जैसे उदाहरण के लिए चंद्रमा, चंद्रमा के पास स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, वह सूर्य के प्रकाश से चमकता है। ठीक है, कुर्सी, मेज आदि, बाकी सारी चीजें कैसी कहलाती हैं, अप्रदीप्त वस्तुएं। ठीक है, आगे चलेंगे। अब प्रकाश के बारे में अब आप जान चुके हैं प्रकाश क्या होता है। अब प्रकाश के गुण के बारे में पढ़ेंगे हम। प्रकाश नंबर एक, प्रकाश विद्युत चुम्बकीय विकिरणों के रूप में चलता है। नंबर दो, प्रकाश के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ये निर्वात में भी गति कर सकता है। और पॉइंट नंबर तीन, निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होती है। नंबर चार, प्रकाश सरल रेखा में गति करता है और श्वेत प्रकाश का रंग विबग्योर, आपने पढ़ा होगा स्पेक्ट्रम, उसी को क्या बोलते हैं हम, विबग्योर, यानी कि violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। ठीक है, देखिए वॉयलेट मतलब बैंगनी, इंडिगो मतलब जामुनी, ब्लू मतलब नीला, ग्रीन मतलब हरा, येलो मतलब पीला, ऑरेंज मतलब नारंगी और रेड मतलब लाल। ठीक है, हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए यहाँ पर, और English medium violet, indigo, blue, green, yellow, red, orange और रेड। ठीक है, बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। ठीक है, आगे बात करेंगे। अब थोड़ा सा मोटिवेशन हो जाए। खुली आंखों से सपना देखें ताकि उन्हें पूरा करने के लिए आपकी आंख सुबह खुल सके। तो यानी कि जो सपने होते हैं वो बंद आंखों से नहीं बल्कि खुली आंखों से देखने चाहिए, ताकि हम उन्हें पूरा करने के लिए अपना जोश, अपना जुनून, पूरी सब कुछ मेहनत लगा दें। ठीक है, और video पसंद आ रही है तो video को लाइक ज़रूर कर दें ताकि, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ठीक है।
बात करेंगे प्रकाश की किरण की यानी रे ऑफ लाइट। किसी समांग माध्यम में प्रकाश एक बिंदु से दूसरी बिंदु तक जिस ऋजु रेखीय भाग से होकर जाता है उसे प्रकाश किरण एक ही दिशा में जाने वाले प्रकाश के किरण के समूह को प्रकाश किरण पुंज कहते हैं। यानी कि ये जो लाइट अगर जा रही है एक ही दिशा में तो इसे क्या बोलेंगे हम? प्रकाश किरण पुंज। ठीक है, आगे देखें, बात करते हैं प्रकाश पुंज के कितने प्रकार होते हैं। तो प्रकाश पुंज तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक अभिसारी, नंबर दो अपसारी और नंबर तीन समांतर। ठीक है, एक एक करके डिटेल में जानेंगे। बात करते हैं अभिसारी यानी कि कन्वर्जेंट। यदि आपतित प्रकाश की सभी किरणें एक बिंदु पर मिलती हों तो उन्हें अभिसारी कहते हैं। यानी कि मान लो ये कोई पॉइंट है, यहाँ पर ये लाइट आकर गिरती है तो ये कैसा पॉइंट हो जाएगा, यानी कि अभिसारी। ठीक है, आगे बात करते हैं अपसारी यानी कि डाइवर्जेंट। यदि प्रकाश की किरणों यानी किरणें किसी एक बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही हों तो उसे अपसारी प्रकाश किरण पुंज कहते हैं। जैसे मान लो ये कोई पॉइंट है यानी लाइट है, इससे ये लाइटें बाहर के लिए जा रही हैं, किरण पुंज। ठीक है, ये बाहर के लिए जा रही हैं तो ये कैसा हो जाएगा, अपसारी हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं, बात करते हैं समांतर की। तो यदि प्रकाश की सभी किरणें आपस में कभी ना मिलती हों और सदैव एक दूसरे के समांतर रहती हों तो उसे समांतर किरण पुंज कहते हैं, यानी पैरेलल। ये जो दो लाइट्स की रेज दिखाई दे रही हैं आपको, ये कैसी फॉर्म में है, पैरेलल फॉर्म में। ठीक है, यानी कि समांतर। यहाँ आपको चित्र दिखाई दे रहा है अपसारी किरण पुंज, यानी कि ये जो लाइट्स हैं यहाँ पर आ, आ रही हैं तो ये कैसा है, अभिसारी। और ये जो पॉइंट है इस बिंदु से जा रही हैं ये सब, तो ये कैसा है, अपसारी। ठीक है, प्रकाश पुंज के प्रकार हैं। और ये वाली जो समांतर हैं यानी कि ये कभी नहीं मिलेंगी तो कैसी हैं, समांतर प्रकाश किरण पुंज। ठीक है, आगे बात करते हैं। अब सबसे पहले जानेंगे कि प्रकाश है क्या, व्हाट इज लाइट। तो प्रकाश ऊर्जा का एक ही रूप है जिसे हम वस्तुओं को देखने की अनुभूति होती है। प्रकाश का वेग निर्वात में तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होती है और जल में प्रकाश की चाल कितनी होती है, दो दशमलव दो पाँच गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। ठीक है, आगे बात करते हैं, प्रकाश विद्युत चुम्बकीय तरंगों के रूप में संचरित होता है जिसका ज्ञान हमें आंखों द्वारा होता है। ठीक है, प्रकाश को हम नहीं देख पाते हैं लेकिन प्रकाश के द्वारा हम वस्तुओं को देख सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अब अब आपके दिमाग में एक प्रश्न उठ रहा होगा कि अब ये विद्युत चुम्बकीय तरंग क्या है? अभी तक तो तरंगें थी केवल, तो तरंग का अर्थ होता है लहर, और जब ये लहर या तरंग किसी माध्यम में गति करती हैं तो कुछ दोलन या कंपन करती हैं। इन्हीं दोलनों और कंपन के माध्यम से ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। वास्तव में माध्यम के कण गति नहीं करते। ठीक है, बात करेंगे विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती क्या हैं, तो वे तरंगें जिन्हें संचारित होने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, अतः ये निर्वात में भी चल सकती हैं। उदाहरण के लिए टेलीविज़न तरंगें, टीवी तो सबके पास होगा, तो टेलीविज़न तरंगें, सूर्य की किरणें, पराबैंगनी किरणें। प्रकाश के सबसे छोटे कण को फोटॉन कहते हैं, यानी कि जो पैकेट के रूप में चलते हैं। आपके घर में लाइट अगर किसी छेद से या होल से आ रही हो तब देखना वो छोटे-छोटे कण हमें दिखाई देते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, फोटॉन बोलते हैं। देखिए फोटॉन क्या होता है, विद्युत चुम्बकीय विकिरण का एक छोटा कण या बंडल, यानी कि पैकेट है। जो प्रकाश का जो बंडल मैंने बताया था वो क्या होते हैं, फोटॉन कहलाते हैं। इसकी खोज गिलबर्ट लुइल ने की थी। किसने? गिलबर्ट लुइल ने। निर्वात में प्रकाश की चाल आपके लिए याद रखनी है, तीन गुणा दस की पावर आठ, ये ऊपर होगा नीचे नहीं, मीटर पर सेकंड। और पानी में प्रकाश की चाल दो दशमलव दो पाँच गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। ठीक है, चलिए आगे देखते देखिए विद्युत चुम्बकीय विकिरण, हेडिंग डालेंगे विद्युत चुम्बकीय विकिरण। इसकी खोज किसने की थी? जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने। तो सबसे पहले विकिरण होता क्या है? ऊर्जा का तरंग का या कण के रूप में संचार या उत्सर्जन होना, जहां माध्यम निर्वात या कोई द्रव माध्यम में, जैसे हम पहले भी पढ़ चुके हैं। जब विद्युत आवेशित कण यानी कि इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन, ठीक है, को त्वरित किया जाता है तो एकांतर यानी कि एक समान कोण विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होते हैं जो तरंग के रूप में दिखाई देते हैं। इन्हें विद्युत चुंबकीय विकिरण या तरंग कहते हैं। ठीक है, आई होप आपके लिए video बहुत आ, पसंद आ रही होगी। तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों में ज़रूर भेजें, यानी शेयर ज़रूर करें ताकि उन्हें भी पता चले कि देखिए वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र का मतलब होता है इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, यानी कि जैसे आपके दोस्त होंगे कि आज तो हमारी एरिया में आ ही गए, तो इस प्रकार मतलब हर किसी की कोई ना कोई एरिया या कोई उतना सीमित मतलब बॉर्डर होता है कि यहाँ तक, जैसे इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर हम उस तरफ नहीं जा सकते, बिना फालतू में ही। तो ऐसे ही मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। तो किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें किसी अन्य आवेश को लाने पर वह क्षेत्रफल यानी कि आकर्षण बल, प्रतिकर्षण बल का अनुभव होता है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। इसकी यूनिट यानी कि इसका इकाई क्या है, वोल्ट पर मीटर यानी वोल्ट प्रति मीटर। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये क्या है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। इसका ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, ठीक है। बात करेंगे चुंबकीय क्षेत्र की, तो वह क्षेत्र जिसमें चुंबकत्व का वृत्त किसी चुंबकीय पदार्थ या गतिमान विद्युत आवेश के चारों ओर काम करता है, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पर अगर हम कोई चुंबक रखें तो वो इसके साथ नहीं चिपकेगी या कोई लोहे की वस्तु नहीं चिपकेगी। जब हम इसके करीब लाएंगे यानी यहाँ पर लेकर आएंगे तभी चिपकेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसका क्या है, मैग्नेटिक फील्ड, यानी यहाँ तक इसका एरिया कवर कर रहा है, ठीक है। तो इसकी इकाई क्या होती है, वेबर, यानी कि वेबर, याद रखेंगे वेबर। विद्युत, विद्युत क्या होता है, देखिए विद्युत आवेशों यानी कि प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन के मौजूदगी और बहाव से जुड़ी भौतिक परिघटनाओं के समुच्चय को विद्युत कहते हैं। अर्थात इसे ना तो देखा जा सकता है ना छुआ जा सकता है, केवल इसके प्रभाव के माध्यम को महसूस किया जा सकता है, जैसे आकाशीय बिजली या विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट। अब आपके घर में बिजली के तार होंगे, अगर आप उन्हें छू लेंगे तो आपकी मतलब मृत्यु भी हो सकती है, छूने की कोशिश भी ना करें, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखिए विद्युत के द्वारा ही विद्युत चुम्बकीय तरंगों का सृजन यानी कि बनना संभव है। विद्युत का आधार इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हल्के होते हैं जिसके कारण आसानी से स्थानांतरित होते हैं, और इलेक्ट्रॉन के एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के कारण ही कोई वस्तु आवेशित होती है, यानी कि किसी वस्तु का एक इलेक्ट्रॉन दूसरी वस्तु पर पहुंच जाता है तो क्या हो जाता है, वह चार्ज हो जाती है, ठीक है, यानी कि आवेशित हो जाती है। और ये जो इलेक्ट्रॉन दूसरी तरफ जाते हैं ना, क्या बोलते हैं हम, मुक्त इलेक्ट्रॉन। क्या, मुक्त इलेक्ट्रॉन, याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखिए प्रकाश सरल रेखा में चलता है। जब प्रकाश को पारदर्शी माध्यम में देखते हैं तो प्रकाश का सरल रेखीय पथ दिखता है। उस पथ का प्रकाश की किरण कहते हैं, यानी कि इस पथ को क्या कहते हैं, का नहीं होगा यहाँ पर, को होगा, प्रकाश की किरण कहते हैं। आप ये सूर्य देख सकते हैं, सूर्य के और पास ये जो है वो क्या है, किरण है, ठीक है।
चलिए हेडिंग डालिए प्रकाश का परावर्तन। तो प्रकाश का परावर्तन क्या होता है? प्रकाश का किसी चिकने या पॉलिशदार सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौटने की क्रिया को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, ठीक है। और नंबर दो, प्रकाश का परावर्तन समतल तल पर होता है। आपके घर में दर्पण होगा, यानी कि शीशा, जिसमें हम अपना चेहरा सुबह सुबह देखते हैं, यानी कि जब हम कहीं जाते हैं तो आ, देखते ही होंगे सब लोग। तो उससे आप लाइट की तरफ ले जाकर दूसरी तरफ रिफ्लेक्ट करके देखना, वो टकराकर दूसरी दिशा में जाती है, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं? प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश के परावर्तन की मात्रा तल की प्रकृति पर निर्भर करती है। देखिए, किसी तल पर गिरने वाली प्रकाश किरण आपतित प्रकाश किरण कहलाती है। मान लीजिए ये कोई दर्पण है, इस पर एक लाइट आकर गिरी और ये वाली लाइट कौन सी हो जाएगी, यानी रेज, ये हो जाएगी आपतित प्रकाश किरण, और इससे टकराकर यानी तल से टकराकर वापस लौटने वाली प्रकाश किरण परावर्तित प्रकाश किरण कहलाती है। यानी कि ये वाली कैसी हो जाएगी? परावर्तित प्रकाश किरण, ठीक है। ये देखिए, ये आपतित, ये वाली परावर्तित, और जिस तल से परावर्तित होता है वह तल परावर्तक तल कहलाता है। यानी ये वाला कैसा तल कहलाएगा? परावर्तक तल कहलाएगा। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं परावर्तन कितने प्रकार के होते हैं। तो तल की प्रकृति के आधार पर परावर्तन के दो प्रकार हैं। नंबर एक नियमित परावर्तन और नंबर दो अनियमित परावर्तन, ठीक है। नियमित परावर्तन का मतलब होता है, यहाँ पर देख सकते हैं ये एक तल जो है वो काफ़ी चिकना है, है ना। ये वाला जो तल है वो काफ़ी चिकना है, यानी कि जितनी लाइट आएगी उतनी ही वापस लौट जाएगी। लेकिन ये वाला तल जो क्या है, ये खुरदरा है, तो इसमें कुछ लाइट तो आ रही है भरपूर, लेकिन रिफ्लेक्ट मतलब कभी किसी दिशा में हो रही, कभी किसी दिशा में हो रही है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ठीक है। बात करते हैं नियमित परावर्तन की। तो समतल दर्पण पर जब सूर्य का प्रकाश या किसी अन्य स्रोत से प्रकाश गिरता है तो सभी परावर्तित किरणें परावर्तन के पश्चात एक विशेष दिशा में लौट जाती हैं। यहाँ पर देखेंगे आप, यहाँ पर ये सारी लाइनें जो हैं, मतलब प्रकाश जो है टकराएगा और उसी दिशा में, मतलब किसी विशेष दिशा में वापस लौट जाता है, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं? नियमित परावर्तन।
फिर बात करेंगे अनियमित परावर्तन कौन सा होता है, आ, या विसरित परावर्तन भी बोलते हैं। जब सूर्य की प्रकाश किसी खुरदरे पृष्ठ पर गिरता है तो सभी दिशाओं में फैल जाता है, यानी कि ये जो है ये कैसी है, खुरदरी। जब इस पर ये प्रकाश आएगा तो कोई इधर चली जाएगी, कोई इधर चली जाएगी, कोई इधर चली जाएगी, तो ये कैसा हो जाएगा, यानी विसरित परावर्तन या अनियमित परावर्तन, यानी कि इसमें कोई परावर्तन का नियम नहीं लगेगा। ठीक है, बात करते हैं परावर्तन के नियमों की। तो परावर्तन के दो नियम होते हैं। नंबर एक, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब एक ही तल में होते हैं। ये देखिए, ये आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब, ये वाला तीनों किस तल में है, एक ही तल में, इस साइड। ठीक है, और दूसरा नियम क्या है, आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर का मान सदैव बराबर होते हैं, अर्थात कोण, कोण आई बराबर कोण आर। ठीक है, ये भी याद रखेंगे, ये बात याद रखेंगे, स्पेशल केस है यानी महत्वपूर्ण तथ्य है। यदि कोई प्रकाश किरण अभिलंब पर आपतित होती है तो उसका परावर्तन उसी मार्ग में हो जाता है, यानी कि मान लो ये अभिलंब है, इस पर ही कोई लाइट आती है तो उसका परावर्तन इसी दिशा में हो जाएगा, यानी उसी दिशा में वापस लौट जाएगी सीधी बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर जो आ, कोण आई है यानी कि आपतन कोण का मान भी शून्य होता है और परावर्तन कोण का भी मान शून्य होता है। हेडिंग डालिए अब तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ। दो क्रमागत लगातार महत्तम यानी सबसे अधिक तथा दो क्रमागत न्यूनतम स्थितियों के बीच की दूरी तरंग दैर्ध्य कहलाती है। यानी कि यहाँ पर ये देखिए, ये जो है लाइट है, ठीक है, ये कोई तरंग है, इसमें जो यानी कि ये वाली महत्तम सबसे अधिक और न्यूनतम स्थिति यानी सबसे यहाँ पर ऊपर गई है और यहाँ पर सबसे नीचे गई है, तो ये वाली जो दूरी कहलाएगी क्या कहलाती है, तरंग दैर्ध्य। ठीक है, इसे लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं, इसका मात्रक मीटर होता है, यानी लैम्डा बराबर तरंग का वेग मीटर पर सेकंड में अपॉन आवृत्ति यानी कि हर्ट्ज में। ठीक है, और video पसंद आ रही है तो video को लाइक भी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आ, बाकी इसके आगे के देखने के लिए हम पार्ट टू में कवर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहो, व्यस्त रहो, मस्त रहो।